सर बहुत बदाईव आपको यात्रा संपन्न होई है लेकिन अभी एक देश का बड़ा हिस्सा इससे अच्छूता है तो मेरा सवाल क्योंकि यात्रा संपन्न हो गई है क्या राहुल जी अब भश्चिम से पूरब की तरफ भी चलने के लिए तयार है अगर पार्टी कोई रोट यात्रा साउथ से नौर्थ गई मगर यात्रा का एफेक्ट पूरे देश में है क्योंकि जैसे मैंने कहा ये एक दिरिश्टिकोन है एक विजिन है देश के लिए एक जीने का तरीका है और इसका एफेक्ट पूरे देश में हुआ है कॉंग्रेस पार्टी ने और हमारे वर्कर्ज ने अलग-अलग स्टेट्स में भी यात्राएं की हैं तो इसका काफी एफेक्ट रहा है और नैशनल एफेक्ट रहा है पट सोचेंगे मेरे हैं दो तीन आइडियाज मेरे पास हिंडू से आशिक मैं आपको थोड़ा और बता देता हूँ मेरे मुताबिक जो देश की पुलिटिकल क्लास है और उसमें मैं सब को जोड़ता हूँ उसमें कॉंग्रेस, बीजेपी, सब पार्टियां उसमें और जनता में थोड़ी दूरी पैदा हो गई है पूरा का पूरा कम्यूनिकेशन मीडिया के थूरू होता है इंटर्व्यूज के थूरू होता है प्रेस कॉंफरेंस के थूरू होता है मेरी थिंकिंग थी कि ये जो दूरी है इसे कम किया जाए ये सिर्फ फिजिकल दूरी नहीं है तो एक इस दूरी को कम करने का तरीका सड़क पे चलने का है लोगों से मिलने का है, गले लगने का है दूसरी दूरियां भी है एक और बात आ गई है जो पहले अनबायस कम्यूनिकेशन होता था और मैं आपकी बुरा ही नहीं कर रहा हूँ, यह फैक्ट है जो पहले अनबायस कम्यूनिकेशन होता था चाहिए वो इंटर्व्यूज हो, प्रेस कॉन्फरेंसे हो अब उसमें एक बायस सी आ गई है तो जो फोकस मीडिया को ओपोजिशन पर देना चाहिए, वो देती नहीं है और जो हम बोलते हैं उसको फिस्ट कर जाती है तो मुझे लगा कि एक नए तरीके का पोलिटिकल विजिन की ज़रूरत है और मेरे माइंड में ये पहला कदम है और फ्रेंकली मैं बताओं तो ये छोटा कदम है मेरे माइंड में इससे ज़्यादा गहरे कदम है जो जिनके बारे में मैं सोच रहा हूँ इस्ट्रेस के बारे में डिखते हैं मगर फ्रेंकली मैं आपको बताओं तो मुझे अभी सब यात्रियों न कहा कि बहिया अभी इस प्रेस करनी पड़ेगी इस प्रेस करनी पड़ेगी हमें चलना है तो वहाँ पर तो मूट बिलकुल अलगे मतलब यात्रियों में बड़ देखते हैं